जी बिल्कुल, देखिए akash anand ने जिस तरीके से कम बैक किया है, अंदाज वही है, तेवर वही है, लेकिन जो उनके सुर हैं वो कहीं ना कहीं नर्म पड़ गए हैं। अब वो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस को घेर तो रहे हैं, लेकिन अब उनका बोलने का अंदाज बदल गया है। तो ऐसे में अब mayawati भी यही कोशिश कर रही है कि वो किसी विवाद में ना आए और धीरे।
ये बताता है कि अब जो जनाधार बीएसपी का एक समय हुआ करता था वो अब लगातार न सिर्फ घटा है बल्कि लगभग उनके पास से ख़त्म होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इसी के मद्देनज़र अब ऐसा लगता है कि शायद mayawati को ऐसा लगने लग गया है कि जब तक सहयोगी दलों का साथ नहीं मिलेगा उनकी पार्टी बड़ी बनती हुई है, एक तरीके से सीटों पर जीत दर्ज करती हुई नजर नहीं नहीं आएगी। आपने देखा।
कहीं mayawati का upchunav में उतरना ये सीधे तौर पर बीएसपी की मजबूरी को दिखाता है। जाहिर सी बात है कि पहली बार mayawati ने जो है upchunav लड़ने का ऐलान किया है और इसको लेकर के इसलिए भी देखा जा रहा है क्योंकि चंद्रशेखर आज़ाद दलितों के बीच खुद को एक नए चेहरे के तौर पर पेश करने में कामयाब भी रहे हैं और सफलता भी मिली है।
नमस्कार, मैं शालिनी और आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा, जहां आम चुनावों में बहुजन समाज पार्टी को नुकसान झेलना पड़ा। नुकसान क्या, हम ये भी कह सकते हैं कि खाता भी नहीं खुला, एक सीट भी बहुजन समाज पार्टी के हाथ नहीं लगी। अब बहुजन समाज पार्टी कुछ ऐसा करने वाली है जो शायद इससे पहले बसपा ने कभी नहीं किया। जी हाँ, आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख mayawati ने ऐलान कर दिया है कि वो उपचुनावों में पूरे दमखम के साथ मैदान में उतरेंगी, अपने उम्मीदवारों के उतारेंगी और जीत दर्ज करती हुई भी नजर आएंगी। बता दें कि mayawati जो है वो लगातार 2007 के बाद हारती हुई नजर आ रही हैं। उनका जो वोट बैंक है वो खिसक कर 9% पर आ चुका है। ऐसे में mayawati को एक बार फिर बड़ा झटका लगा है क्योंकि उनके पार्टी के नेता पुष्पेंद्र सिंह ने भी कांग्रेस का दामन थाम लिया है। ऐसे में अब mayawati जिस तरीके से रणनीतियां बना रही है, क्या आने वाले विधानसभा चुनावों में और आने वाले जो upchunav हैं 10 सीटों पर विधानसभा की, उस पर क्या mayawati कुछ सीटें जीत दर्ज करती हुई नजर आएगी या फिर इन सीटों में भी देखना यह होगा कि एक जा, वो जाएगी समाजवादी पार्टी के साथ और जाएगी भार-, भारतीय जनता पार्टी के साथ। तो ऐसे में न्यूज़ रूम में मौजूद हैं, अपने तमाम सहयोगी से जानने का, जानने की कोशिश करेंगे कि mayawati आखिरकार पहली बार उपचुनावों में उतर रही हैं। क्या उपचुनावों में mayawati जिस तरीके से दमखम से मैदान में जान फूंकने की कोशिश करती हुई नजर आ रही हैं, क्या mayawati जीत दर्ज करती हुई नजर आएंगी या फिर नहीं? सिराज से जानेंगे। सिराज, क्या लगता है mayawati पहली बार उपचुनावों के मैदान में उतर रही हैं? जब देखा गया है कि उपचुनावों में mayawati जो है हमेशा से दूरी बनाकर रखती हैं, लेकिन इस बार उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो अपने उम्मीदवारों को पूरे दमखम के साथ मैदान में उतारेंगे और जीत दर्ज करती हुई भी नजर आएंगी।
हाँ जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं mayawati का upchunav में उतरना ये सीधे तौर पर बीएसपी की मजबूरी को दिखाता है। जाहिर सी बात है कि पहली बार mayawati ने जो है upchunav लड़ने का ऐलान किया है और इसको लेकर के इसलिए भी देखा जा रहा है क्योंकि चंद्रशेखर आज़ाद दलितों के बीच खुद को एक नए चेहरे के तौर पर पेश करने में कामयाब भी रहे हैं और सफलता भी मिली है। नगीना सीट से जीत दर्ज करने के बाद लगातार जिस तरीके से दलितों का मुद्दा वो संसद में भी उठा रहे हैं, उनसे उनकी लोकप्रियता और भी ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। और बीएसपी का जो कोर वोटर था इस बार के लोकसभा चुनाव में वो समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की तरफ जरूर शिफ्ट हुआ है और इसका फायदा उन्हें मिला है। तभी अखिलेश यादव ने सैंतीस सीटों पर जीत हासिल की और इसी के डर से कहीं ना कहीं mayawati ने यह बड़ा फैसला लिया है कि उत्तर प्रदेश की सियासत में अब भी कहीं ना कहीं उन्होंने देरी कर दी और पार्टी को पूरे दमखम के साथ नहीं उतारा तो जाहिर सी बात है कि उनको ज़्यादा नुकसान हो सकता है और बीएसपी की वापसी उत्तर प्रदेश की सियासत में मुश्किल हो सकती है। और आपने देखा होगा कि अभी अंबेडकर नगर के कटहरी पर प्रथम पंचायत का upchunav हुआ था, वहां पर भी बीएसपी की जो प्रत्याशी थी उनको उनको जीत हासिल हुई। तो कहीं ना कहीं अब बीएसपी ने वो शुरुआत जरूर करे, हालांकि छोटा चुनाव था, पंचायत का चुनाव था, लेकिन बीएसपी के वहां से जीत अपने आप में दर्शाती है कि कहीं ना कहीं अभी भी जनाधार एक तबका है जो बीएसपी पर और mayawati पर भरोसा कर सकता है। और इसी को देखते हुए mayawati इस बात से डर गई कि उन्होंने देखा होगा आपने कि इस लोकसभा चुनाव में तमाम मुस्लिम चेहरों को भी मौका दिया, उन्होंने तमाम जो गठजोड़ है उनसे इनकार कर दिया, गठबंधन से इनकार कर दिया, लेकिन जितनी भी रणनीति थी वो आ, कह सकते हैं ज़मीनी तौर पर आ, फेल होती हुई नजर आई। और mayawati इसी बात से डरती हुई नजर आई कि भाई जो मेरा कोर वोटर था, जो मेरा दलित वोट बैंक था, मुस्लिम वोट बैंक था, वो मेरे साथ अब नहीं दिया इस लोकसभा चुनाव में। ऐसे में mayawati को इस बात का डर जरूर था कि अगर अब नहीं तो फिर कब नहीं। और जाहिर सी बात है ये अच्छा मौका है कि आने वाले उत्तर प्रदेश के दो हज़ार सत्ताईस के विधानसभा चुनाव से पहले कि दस सीटों पर upchunav है और यहां पर बीएसपी पार्टी एक आध सीटों पर भी जीत हासिल कर लेती तो निश्चित तौर पर ये पार्टी के लिए एक कह सकते हैं कि बैक करने की स्थिति पैदा कर सकता है।
बिल्कुल, mayawati को जो आम चुनाव में बड़ा झटका लगा है, ऐसे में mayawati अब चिंतित नजर आ रही हैं, जिसके चलते जहां उन्होंने अपने भतीजे akash anand को अपरिपक्व कहते हुए दोनों ही पदों से हटा दिया था, ऐसे में अब mayawati ने एक बार फिर से akash anand की वापसी कर ली है, हरियाणा के चुनावी मैदान में कूद पड़ी हैं और इनेलो के साथ गठबंधन भी कर लिया है। ऐसे में हरियाणा में क्या प्रभाव डालती हुई नजर आएंगी वो भी देखना होगा। लेकिन अब जिस प्रकार से akash anand बहुजन समाज पार्टी में अपनी भूमिका निभाते हुए नजर आ रहे हैं, क्या पार्टी को इससे मजबूती मिलेगी भी या नहीं, माही से जानने की कोशिश करेंगे। माही, क्या लगता है जिस तरीके से हरियाणा में जनसभा को संबोधित करते हुए akash anand यहाँ पर सीधा कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी पर हमला कर देते हैं, ऐसे में अब जो akash anand की भूमिका है बहुजन समाज पार्टी में, वो किस तरीके से बहुजन समाज पार्टी को मजबूत कर रही है?
जी बिल्कुल, देखिए akash anand ने जिस तरीके से कम बैक किया है, अंदाज वही है, तेवर वही है, लेकिन जो उनके सुर हैं वो कहीं ना कहीं नर्म पड़ गए हैं। अब वो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस को घेर तो रहे हैं, लेकिन अब उनका बोलने का अंदाज बदल गया है। तो ऐसे में अब mayawati भी यही कोशिश कर रही है कि वो किसी विवाद में ना आए और धीरे धीरे करके पार्टी की जिम्मेदारी उठाएं। और पहली बार mayawati जिस तरीके से उपचुनाव में अपना दमखम दिखाने की कोशिश कर रही हैं, अगर चंद्रशेखर आज़ाद उनके लिए बड़ी समस्या नहीं बनते हैं तो akash anand कहीं ना कहीं वो सारी बाधाओं को पार कर सकते हैं। लेकिन वहीं अगर देखा जाए तो अब mayawati को बड़ा झटका लगा, जैसे चित्रकूट विधानसभा क्षेत्र के जो प्रत्याशी हैं पुष्पेंद्र सिंह, उन्होंने पार्टी छोड़ दी है और उन्होंने कांग्रेस का दामन थाम लिया। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो छोटी-छोटी दिक्कतें हैं वो mayawati की पार्टी के लिए बढ़ती हुई नजर आ रही हैं और जिसकी वजह से ये कहा जा सकता है कि mayawati की जो राह है इतनी आसान नहीं होने वाली है। लेकिन ऐसे में अगर देखा जाए तो अंबेडकर नगर की कटहरी सीट है, वहां पर mayawati का दमखम देखने को मिलता है। अगर mayawati और akash anand इस सीट को साधने का प्रयास करते हैं और सही तरीके से वहां पर चुनाव प्रचार और रैली करते हैं तो जाहिर तौर पर एक सीट कहीं ना कहीं mayawati निकालने में कामयाब हो सकती है, क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाव में अंबेडकर नगर में जो उनके प्रत्याशी थे वो जीत दर्ज करते हुए नजर आए और उनका जो दबदबा है कहीं ना कहीं उधर देखने को मिलता है उस क्षेत्र में। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि mayawati का इस बार के उपचुनाव में नहीं, लेकिन विधानसभा चुनाव में अगर akash anand एक सही रणनीति के साथ आगे बढ़ते हैं तो जाहिर तौर पर इसका फायदा मिलेगा। वहीं हरियाणा में इनेलो के साथ गठबंधन किया है, अगर वहां से भी एक दो सीटें निकाल ले जाते हैं तो कहीं ना कहीं mayawati अपनी पार्टी को फिर से कमबैक कराने की कोशिश कर सकती हैं akash anand के जरिए।
बिल्कुल, mayawati फिर से एक बार बहुजन समाज पार्टी को मजबूती से उत्तर प्रदेश में ही ना सही कई राज्यों में उतारती हुई नजर आ सकती हैं और ऐसे में akash anand जो अपनी भूमिका है वो काफ़ी जिम्मेदारी के तहत निभाते हुए नजर भी आ रहे हैं। लेकिन जिस प्रकार से mayawati ने हरियाणा में इनेलो के साथ गठबंधन कर लिया है, ऐसे में mayawati ने बिहार के चुनावी मैदान में उतरने का भी ऐलान किया। उन्होंने कहा है कि बिहार में भी वो मजबूती से विधानसभा चुनाव में उतरती हुई नजर आएंगी। तो अमन सर से जानने की कोशिश करेंगे, सर क्या लगता है जिस तरीके से mayawati ने बिहार के चुनावी मैदान में उतरने का भी ऐलान किया है, ऐसे में क्या mayawati बिहार में भी किसी के साथ गठबंधन के साथ उतरेंगी या अकेले ही बहुजन समाज पार्टी की कमान को वहां पर संभालती हुई नजर आएंगी?
देखिए शालिनी, अगर हम mayawati की बात करें या bsp की बात करें तो उत्तर प्रदेश में जहां सबसे ज़्यादा मजबूत रही हैं वो वहां पर किसी के साथ में भी समझौता नहीं करते हैं। अखिलेश यादव आते हैं, तमाम बड़े नेता आते हैं कि भाई आइए आप इंडिया गठबंधन का हिस्सा बन जाइए, लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, मुझे ना बीजेपी में जाना है ना सपा के साथ में जाना है, मुझे अकेले चुनाव लड़ना है। और देखिए जब रिजल्ट आते हैं तो उनको एक भी सीट नहीं मिलती, जो अपने आप में ये बताता है कि अब जो जनाधार bsp का एक समय हुआ करता था वो अब लगातार न सिर्फ घटा है बल्कि लगभग उनके पास से ख़त्म होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इसी के मद्देनज़र अब ऐसा लगता है कि शायद mayawati को ऐसा लगने लग गया है कि जब तक सहयोगी दलों का साथ नहीं मिलेगा उनकी पार्टी बड़ी बनती हुई है, एक तरीके से सीटों पर जीत दर्ज करती हुई नजर नहीं नहीं आएगी। आपने देखा तेलंगाना में वो बीआरएस के साथ में जाकर समझौता करती हैं, हरियाणा में जाती हैं तो इनेलो के साथ में नजर आती हैं। अब बिहार में अगर वो ये बात कहती हैं कि चुनाव लड़ेंगी तो जाहिर बात है कि उनको यहाँ पर किसी न किसी का सहयोग चाहिए होगा, क्योंकि देखिए इसमें एक कारण और भी बनता है शालिनी कि यहाँ पर आज़ाद जो हैं वो लगातार कई राज्यों में अपना कह सकते हैं कि पार्टी को बड़ा बनाने का प्रयास करते हुए दिखाई पड़ते हैं। वो बिहार जाते हैं, इसके अलावा राजस्थान में नजर आते हैं, महाराष्ट्र में चुनाव लड़ने की बात करते हैं। तो आप ये मानकर चलिए कि आज़ाद की राह पर कहीं ना कहीं अब mayawati को चलने को मजबूर होना पड़ रहा है, क्योंकि और साथ में ये भी देखिए कि अपने दम पर जिस तरह से अब तक वो दमखम करती रही थी, भरती रही थी कि भाई हमारी पार्टी इतनी बड़ी मजबूत ताकतवर पार्टी जो उत्तर प्रदेश में तमाम सांसद जीतती रही, अपने दम पर सरकार बनाती रही है, लेकिन अब देखिए एकदम से उनके पास से जो जनाधार खिसका है वो कहने के उनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम की जड़ है। क्योंकि अगर 2022 का आप विधानसभा चुनाव देखें महज एक सीट उनके पास आती है और अगर लोकसभा चुनाव देखें तो एक भी सीट उनको नहीं मिलती, जो ये बताता है कि अब mayawati को जी।
लेकिन सर हम कह सकते हैं कि बिहार में mayawati की बहुजन समाज पार्टी एक बार उभरती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि पप्पू यादव ने एक बयान दिया था जब देखा गया था कि बिहार में रुपौली पर चुनाव हुआ जहां पर निर्दलीय उम्मीदवार जीत गया, ना आरजेडी की यहाँ पर बीमा भारती जीती, ना जेडीयू के प्रत्याशी जीते, जो निर्दलीय उम्मीदवार है वो जीत दर्ज करते हुए नजर आया।
देखिए हम्म। जी। हम्म।
तो पप्पू यादव ये कह रहे थे कि अब जो जनता है वो आरजेडी और जेडीयू से ऊब गई है, तो कोई नई पार्टी यहाँ पर मजबूती से आ सकती है।
जी। देखिए देखिए पप्पू यादव की बात करें तो वो सीधे तौर पर कांग्रेस पार्टी की बात करते हुए नजर आ रहे हैं। और देखिए महत्वपूर्ण बात यह है कि mayawati जो है वो दलितों की राजनीति करते करने के लिए जानी जाती है। और देखिए आप बारंबार देखेंगी जहाँ जहाँ भी उन्होंने अपने आप को कह सकते हैं कि पार्टी को मजबूत किया, उसमें दलित वोट बैंक का बहुत बड़ा हाथ रहा है। ऐसे में जो दलित वोट है वो उनके पास से खिसक गया। अब आप देखें अगर इसी 2024 की बात करें तो महज आठ परसेंट के आसपास उनको वोट मिला है, जो ये बताता है कि उत्तर प्रदेश में बीस बाईस परसेंट जो दलित वोट है, जो एक समय mayawati को सीधे तौर पर पड़ा करता था, अब वो उनके पास से जाकर हटकर कहीं ना कहीं सपा या कांग्रेस या फिर आज़ाद की तरफ शिफ्ट होता हुआ नजर आ रहा है, जो mayawati की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अगर mayawati को एक बार फिर से जो दलित वोट बैंक है उसके ऊपर अपना अधिकार जमाना है, कब्जा जमाना है, तो उसके लिए काम करना पड़ेगा। और देखिए महत्वपूर्ण बात इसमें एक और भी है कि जो बड़े बड़े नेता उनके पास हुआ करते थे, अब वो नेताओं की भी कमी है। क्या akash anand पार्टी के भार को लेकर आगे जा पाएंगे, या फिर जो लगातार चर्चा चलती रहती है कि akash anand और चंद्रशेखर आज़ाद मिलकर एक तरीके से बीएसपी को यहाँ पर मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का जो कोर वोटर है वो एक ही है। अगर यहाँ पर दोनों एक साथ आएंगे तो हो सकता है कि कई पार्टियों को यहाँ पर वो पीछे धकेलते हुए नजर आ जाएं, लेकिन अगर अलग अलग होकर चुनाव लड़ेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ी सफलता बीएसपी को यहाँ पर मिलने वाली है।
बिल्कुल, अब ऐसे में वही देखना होगा कि akash anand किस तरीके से बहुजन समाज पार्टी को मजबूत करते हैं। क्या akash anand आज़ाद को मनाते हुए यहाँ पर नजर आएंगे, चंद्रशेखर आज़ाद को और उनके साथ गठबंधन करते हुए नजर आएंगे? वहीं बिहार में किसी के साथ mayawati गठबंधन करेंगी या नहीं, ये भी बड़ा सवाल बन जाता है। लेकिन ऐसे में अब यही देखना होगा कि उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा की दस सीटों पर upchunav होना है उसमें बहुजन समाज पार्टी क्या कमाल करके दिखाती है और कितनी सीटें जीतती है, क्योंकि आम चुनावों में देखा गया था कि यहाँ पर जो उनका जाटव वोट बैंक है, जो दलित वोट बैंक है, वो खिसक कर समाजवादी पार्टी के पास और यहाँ पर आज़ाद समाज पार्टी के पास चला गया था। तो अब वही देखना होगा कि इन उपचुनावों में आखिरकार क्या होता है और यह और जो हरियाणा में विधानसभा चुनाव होते हैं आखिरकार उसमें mayawati क्या कुछ करके नजर आती हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। इसी पूरे मुद्दे पर आप लोगों की क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और इसी तरह की देश दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।